नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल पे। दोस्तों, यदि आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। सिर्फ एक बार बेशर्म होकर ये एक काम कर लो, करोड़पति बन जाओगे। Chanakya Neeti चाणक्य द्वारा रचित एक नीति ग्रंथ है जिसमें जीवन को सुखमय और सफल बनाने के लिए उपयोगी सुझाव दिए गए हैं।
इस ग्रंथ का मुख्य विषय मानव समाज को जीवन के हर एक पहलू की व्यवहारिक शिक्षा देना है। चाणक्य एक महान ज्ञानी थे जिन्होंने अपनी नीतियों की बदौलत चंद्रगुप्त मौर्य को राजा की गद्दी पर बिठा दिया था। जानिए चाणक्य की कुछ ऐसी महत्वपूर्ण नीतियां जो आपको आपके जीवन के किसी न किसी मोड़ पर काम आ ही सकती है। दोस्तों, यह चीज लेने में और जबरदस्ती मांगने में कभी शर्म ना करें। अगर आप इन चीजों को मांगने में शर्म करते हैं तो इसमें आपका बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। यहाँ तक कि इन चीजों को ना लेने पर आपकी ऐसी की तैसी हो सकती है। दोस्तों, ये बात बिल्कुल सत्य है। पुरानी मान्यताओं के अनुसार जो व्यक्ति इन चीजों को मांगने पर शर्म करता है तो उसे कभी भी कामयाबी नहीं मिलती और ना ही संतुष्टि मिलती है। दोस्तों, आपको बता दें कि आचार्य चाणक्य के बारे में आपने तो सुना ही होगा। आचार्य चाणक्य ने मानव जीवन के कल्याण के लिए अपनी Chanakya Neeti में ऐसी बात बताई है जिन्हें अगर किसी इंसान ने अमल कर लिया तो उसे अपने जीवन में सफल, सफलता पाने से कोई नहीं रोक सकता। दोस्तों, ऐसे में हम आपको बताएंगे वो ऐसी कौन सी चीजें हैं जिन्हें लेने पर या हक से मांगने पर कभी शर्म नहीं करना चाहिए, खासकर एक पुरुष को। तो चलिए जानते हैं। उससे पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक करके वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना और शेयर करना भूल जाते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों, रोजाना इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के प्रेस को दबा दीजिए। तो चलिए अब शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। नंबर वन, पति पत्नी का प्यार। दोस्तों, शारीरिक संबंध के तौर पर किसी भी अपने प्रेमी जोड़े को ये गलतियां कभी ना कभी नहीं करनी चाहिए। दोस्तों, प्रेम संबंधों को मजबूत बनाने के लिए दोनों के बीच सलाह मशविरा हमेशा मजबूत होना चाहिए। जो प्रेमी जोड़े एक दूसरे से शर्म करते हैं और संबंध के दौरान घबराते हैं तो उनके बीच में और कोई गैर पुरुष या गैर महिला अपनी जगह बना सकती है। इसलिए संबंधों के दौरान शर्म बिल्कुल भी ना करें। बेहिचक होकर पति पत्नी एक दूसरे को प्रेम करें, इसी में आपकी भलाई है। नंबर दो, भोजन करते समय कभी शर्म ना करें। दोस्तों, चाणक्य के अनुसार भोजन करते समय किसी भी व्यक्ति को शर्म नहीं करना चाहिए। दोस्तों, जिन लोगों को खाने में शर्म आती है वो लोग हमेशा भूखे ही सो जाते हैं और ये मुसीबत उनके लिए किसी बहुत बड़ी परेशानी से कम नहीं होती। दोस्तों, भूखा व्यक्ति क्रोध का शिकार हो जाता है, इसलिए उसे हमेशा पेट भर खाना खाना चाहिए और भोजन करते समय कभी भी शर्म नहीं करना चाहिए, बल्कि भोजन में शर्म करना भोजन का अपमान माना जाता है।
नंबर तीन, गुरु से ज्ञान लेते समय या किसी और से जानकारी लेते समय कभी भी शर्म ना करें। दोस्तों, आचार्य चाणक्य के अनुसार अपने गुरु से ज्ञान लेते समय या कभी भी शर्माना नहीं चाहिए, बल्कि किसी से भी अगर आप कोई ज्ञान लेते हैं तो कभी शर्म ना करें, क्योंकि जो व्यक्ति ज्ञान लेते समय शर्म करता है उसका ज्ञान हमेशा ही अधूरा रहता है और ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में कभी सफल हो ही नहीं सकता। इसलिए कहा जाता है कि अधूरा ज्ञान आपकी सबसे बड़ी हार होती है। दोस्तों, अब बात करते हैं नंबर चार की। तो दोस्तों, नंबर चार ये है कि जो कि उधार का पैसा। जी हाँ दोस्तों, आचार्य चाणक्य के अनुसार किसी भी व्यक्ति को किसी भी अन्य व्यक्ति को दिया हुआ धन हमेशा मांगना चाहिए और जो व्यक्ति अपना ही पैसा मांगने में शर्म करता है वो कभी धनी हो ही नहीं सकता। ऐसे में आप पूरी तरह से बर्बाद हो सकते हैं। इसलिए उधार के पैसे मांगने में कभी भी शर्म ना करें, क्योंकि दोस्तों वो आपका पैसा है। इसलिए चाणक्य यानी कि आचार्य चाणक्य जी ने सलाह देते हुए कहा है कि आप ऐसी गलती कभी ना करें। तो दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा और वीडियो पसंद आया तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आप अपने दोस्तों के बीच शेयर कर दीजिएगा और रोजाना इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। जय श्री कृष्ण।